वेलकम दोस्तों, कुछ कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको पहले कराए थे पिछली क्लास में, बचे कुछ कॉन्सेप्ट्स की आज हम बात करेंगे। देखिए ध्यान से समझना, जो कॉन्सेप्ट्स बार बार एग्जाम में आते हैं उन्हीं पे हम डिस्कस करते हैं। हुएन सांग है ना, ये नाम बड़ा अजीब सा लगता है और डायरेक्टली आपको इस पर कहा जाएगा कि टिप्पणी कीजिए। डायरेक्टली क्या कहा जाएगा आपसे कि इस पर डायरेक्ट टिप्पणी का क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। डन, यहाँ तक तो दिक्कत नहीं है। अब जब टिप्पणी का क्वेश्चन आना है तो सीधी सी मतलब है कि आप इसके बारे में क्या जानते हैं। भाई नाम से ही पता चल रहा है क्या है, या तो ये जापानीज व्यक्ति है या फिर ये चाइनीज है। हुएन सांग नाम से पता चल रहा है आपको। तो कौन है ये व्यक्ति, इसके बारे में मैं आपको बहुत ध्यान से समझाऊंगा, आपको दोबारा पढ़ना ही नहीं पड़ेगा इसके बारे में जीवन में। जितना मैं आपको बता दूंगा यही आपके लिए क्या होगा दोस्त, इनफ होगा। क्लियर, ध्यान से समझना जो मैं यहाँ पर आपको समझाऊं। देखिए हुएन सांग जो था एक व्यक्ति था, एक विद्वान था, जो कहाँ का था, आप कहेंगे चीन का बौद्ध भिक्षु था। अब आप कहेंगे सर चीन का था और बौद्ध भिक्षु का क्या मतलब है? भाई चीन देश का रहने वाला था और बौद्ध भिक्षु का मतलब है बौद्ध धर्म का भिक्षु था। भिक्षु मतलब होता है भिखारी। ऐसे लोग जो बौद्ध धर्म में भिक्षा मांग के अपना जीवन जीते हैं, यात्रा करते रहते हैं, जगह जगह पर ज्ञान को इकट्ठा करते रहते हैं, उन्हें बौद्ध भिक्षु कहा जाता है। वो एक यात्री भी था, अपने आप में एक विद्वान भी था और एक अनुवादक था। अनुवादक समझते हो, जो एक भाषा में लिखित सामग्री को दूसरी भाषा में बदलते हैं, उसे अनुवादक कहा जाता है। वे चीन से भारत तक की लंबी यात्रा के लिए सबसे प्रसिद्ध माने जाते हैं। यानी वो कहां से आए थे, चीन से आए थे और इतनी लंबी यात्रा उन्होंने प्राचीन भारत में की। वो छह सौ उनतीस से लेकर 645 तक उन्होंने क्या की, उसने भारत की यात्रा की। ठीक है, इस यात्रा के दौरान उसने भारत में बौद्ध धर्म का अध्ययन किया, क्योंकि आपको पता है जो बौद्ध धर्म है वो भारत में बहुत ज़्यादा तेजी से उस समय फैल चुका था। तो उसने भारत में आकर नालंदा विश्वविद्यालय इत्यादि में आकर क्या किया, बौद्ध धर्म के बारे में बहुत कुछ पढ़ा और कई बौद्ध ग्रंथों का उसने अनुवाद भी किया, क्योंकि यहाँ के बौद्ध ग्रंथ आपको पता है या तो पाली या प्राकृत भाषा में आपको देखने के लिए मिलते। तो इन ग्रंथों को उसने अपनी चीनी भाषा में क्या किया, अनुवादित किया। उनकी यात्रा और अनुवाद ने चीन में बौद्ध धर्म के प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अब देखिए चीन में तो बौद्ध धर्म का कोई मतलब नहीं बनता, भाई बौद्ध धर्म की स्थापना महात्मा बुद्ध ने की थी, है ना, भारत के अंदर। तो आप कहेंगे उस धर्म को चीन तक पहुंचाया किसने, आप कहेंगे हुएन सांग ने। जो कुछ लिखा, जो किताबें इसकी चीन में पहुंची, वहीं से ही वो धर्म आगे बढ़ा। हुएन सांग का जन्म चीन के चैंगजो में हुआ था। चीन में एक जगह है चैंगजो। उन्होंने बचपन में ही बौद्ध भिक्षु बनने का फैसला ले लिया था कि मैं क्या बनूंगा, बौद्ध धर्म का भिक्षु बनूंगा। चीन में बौद्ध धर्म का अध्ययन किया उन्होंने। हालांकि उन्हें लगा था कि चीन में बौद्ध धर्म का ज्ञान अपूर्ण है। उन्हें हमेशा ऐसा लगता था कि जितना कुछ बौद्ध धर्म के बारे में चीन के लोग जानते हैं वो पूरा नहीं है, वो कम है थोड़ा सा। उन्होंने भारत जाने का फैसला कर लिया। क्यों? उन्हें ऐसा लगता था कि कोई भी चीज़ जहां पर उत्पत्ति उसकी हुई है वहां पर उसके बारे में सबसे बेहतर जाना जा सकता है। भाई फॉर एग्जाम्पल कोई किताब, अ, यूपी में लिखी गई है तो यूपी के माहौल में जाके उस किताब की असली कृति पढ़ना ज़्यादा बेहतरीन लगता है। तो ह्वेन सांग का भी यही मानना था कि अगर भारत के अंदर जन्मा है बौद्ध धर्म तो भारत ही उसकी पूर्ण जानकारी दे सकता है।
ह्वेनसांग ने भारत की यात्रा के दौरान कई बौद्ध तीर्थस्थलों का दौरा किया। नालंदा विश्वविद्यालय मैंने बताया था, अजंता और एलोरा की गुफाएं, इन सभी के अंदर उसने आकर अध्ययन किया। अब आपको पता है प्राचीन भारत में नालंदा विश्वविद्यालय, जो कि बौद्ध भिक्षुओं का एक समूह भी आप कह सकते हैं, पहली आप कहेंगे पूरी दुनिया की यूनिवर्सिटी थी जो नालंदा विश्वविद्यालय भारत में स्थापित की गई थी। उन्होंने भारत के बौद्ध विद्वानों से अध्ययन किया और कई बौद्ध ग्रंथों का उसने अनुवाद किया था। उनकी यात्रा के दौरान उन्होंने भारत में बौद्ध धर्म की स्थिति का भी अवलोकन किया और पाया कि यह धर्म भारत में कमजोर हो रहा था। और कमजोर क्यों ना हो दोस्त, क्योंकि भक्ति आंदोलन स्टार्ट हो चुका था, दोबारा सूफी आंदोलन स्टार्ट हो चुका था और लोग हिंदू और आप कहेंगे इस्लाम धर्म के तरफ वापस बढ़ रहे थे। बौद्ध और जैन धर्म में लोगों की संख्या क्या हो रही थी, कम हो रही थी। ह्वेनसांग की भारत की यात्रा के बाद उन्होंने चीन जब लौटे वो, तो चांगआन में एक बौद्ध मठ की उन्होंने स्थापना भी की थी, एक बौद्ध समूह बनाया उन्होंने वहां जाके, क्योंकि पूरी नॉलेज उन्होंने ले ली थी। अब वक्त था उस नॉलेज को चीन के लोगों को देना, उसके लिए उन्होंने वहां जाके एक संगठन बनाया, एक बौद्ध मत बनाया और एक यात्रा वृत्तांत भी लिखा अपना, जो कि आज तक मौजूद है। और बौद्ध धर्म को समझने में ह्वेनसांग का यात्रा वृत्तांत हमें बहुत ज़्यादा मदद करता है दोस्त। तो मुझे नहीं लगता ह्वेनसांग के बारे में अगर पेपर में आएगा तो अब आपको दिक्कत होगी। बताइए दोस्त, क्या अब भी आपको कोई दिक्कत या परेशानी हो सकती है? आप कहेंगे नहीं सर, अब हमें कोई दिक्कत या परेशानी नहीं होने वाली। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, अब एक टाइम पीरियड थोड़ा ध्यान से देखिए, 200 बीसीई से लेकर 300 सीई, मतलब ये 500 साल का पीरियड है दोस्तों। ये क्या है आपका 500 साल का पीरियड है। इसमें बार-बार एग्जाम में सवाल आता है, है ना, अलग-अलग तरीके से आता, पर एक क्वेश्चन डन है इसलिए ट्रिपल स्टार लगा देता हूं मैं इस पीरियड का। 200 बीसीई से लेकर 300 सीई के बीच का पीरियड, यानी कि फॉर एग्जांपल मैं कहूं यहां से जीरो है तो इससे आगे की सन को क्या कहा जाएगा दोस्तों, सीई, आगे की सन को सीई। तो कितने सीई तक आप कहेंगे सर 300 कॉमन एरा तक। सीई का मतलब क्या होता है, ब्रैकेट में आप लिख लेना कॉमन एरा, कॉमन एरा। और इससे पहले के पीरियड को आप क्या कहते हैं, बिफोर कॉमन एरा, बीसीई। कितने बीसीई आप कहेंगे सर 200। तो 200 साल तो आपके ये हो गए, है ना, और 300 साल आपके ये हो गए, टोटल हो गए आपके 500 साल दोस्तों। कितने हो गए, 500 साल। बीसी की फुल फॉर्म भी लिख लेना, before common era, before common era. बात समझ में आई या नहीं आई? आप कहेंगे बिल्कुल सर। तो इन 500 सालों के पीरियड में जो भी परिवर्तन हुए उसमें बेसिकली दो क्वेश्चन बनते हैं जो मैं आपको यहाँ पर टॉप दो क्वेश्चन कराने वाला हूं और यही एग्जाम में आपके छपेंगे। देखिए सबसे पहला है व्यापारिक बंदरगाह। आपको बताना है कि इस टाइम पीरियड के बीच भारत में कौन-कौन से व्यापारिक बंदरगाह थे। बंदरगाह समझते हो, क्योंकि व्यापार ज्यादातर होता था आप कहेंगे समुद्री व्यापार। तो समुद्री व्यापार में जो समुद्र पर पोर्ट बनाए जाते हैं जहां पर बड़ी-बड़ी शिप, बड़े-बड़े जहाज आकर रुकते हैं, उन्हें बंदरगाह कहते हैं दोस्तों। तो बंदरगाह किस प्रकार के थे उन्हें हम समझते हैं। देखिए कई प्रमुख व्यापारिक बंदरगाह थे इस काल में, देश के आंतरिक और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का केंद्र बिंदु बने थे। इस समय भारत का व्यापार पश्चिम एशिया, पूर्वी अफ्रीका, रोमन साम्राज्य और दक्षिण पूर्व एशिया के साथ विकसित हो चुका था। तो ये चार वो क्षेत्र थे जिनके साथ भारत क्या करता था, समुद्री व्यापार किया करता था। ये बंदरगाह मुख्यतः आपको तटीय क्षेत्रों पर ही देखने के लिए मिलेंगे, समुद्री व्यापार का संचालन करते थे। मैंने आपसे बताया ना, बंदरगाह बनाए ही समुद्री व्यापार के लिए जाते थे। हालाँकि उस समय नहरों के माध्यम से भी और नदियों के माध्यम से भी व्यापार होता था, लेकिन उनमें बंदरगाहों की आवश्यकता नहीं होती थी, वो सामान्य नाव से हो जाता था। बंदरगाह चाहिए होते हैं जहाँ पर बड़े-बड़े जहाज रुके, और बड़े जहाज तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में ही इस्तेमाल किए जाते हैं। जैसे अरब सागर के किनारे कौन-कौन से बंदरगाह थे उनके बारे में पढ़ते हैं। एक था भृगुकच्छ। भृगुकच्छ जो कि पश्चिमी तट पर था गुजरात के अंदर दोस्तों, इसे भटोच या फिर भरूच भी कहा जाता था। पश्चिमी व्यापार के लिए जो भी व्यापार पश्चिमी देशों से होता था, वेस्टर्न कंट्रीज से होता था, इसी केंद्र से होता था। जैसे रोम के साथ, अगर रोम जो इटली में एक शहर है और मध्य आप कहेंगे एशिया के साथ व्यापार करना है, तो इसी आप कहेंगे किससे होता था, बंदरगाह से होता था। दूसरा सोपारा, सोपारा बंदरगाह जो कि महाराष्ट्र के वर्तमान पालघर क्षेत्र में स्थित है, यह प्राचीन बंदरगाह रोमन और मध्य पूर्व के साथ क्या करता था दोस्तों, व्यापार करने में मदद करता था। तीसरा था कालीकूट, जिसे आज के समय में कालीकट कहा जाता है। यह केरल का बंदरगाह है जो समुद्री व्यापार में बड़ी भूमिका निभाता था। इससे मसाले, रेशम और कई वस्तुओं का व्यापार होता था। तो मैंने आपको सबसे पहले कौन से, अ, बंदरगाह बताए जो कि अरब सागर की तरफ क्या थे, स्थित थे। ऐसे बंदरगाह मैंने आपको बता दिए यहाँ पर जो अरब सागर के आसपास दोस्त स्थित थे। क्लियर? हेलो, ठीक है दोस्त। तो मैंने अभी आपको वो बंदरगाह कराया जो कि पश्चिमी तट पर थे और अरब सागर के किनारे थे। लेकिन हमारा एक तट और भी तो है बंगाल की खाड़ी वाला। आप कहेंगे बिल्कुल सर, क्योंकि जब हम भारत की बात करते हैं, आप भारत की बात करते हैं इस तरीके से, तो ये बंगाल की खाड़ी हो जाती है आपकी, ये अरब सागर हो जाता है, और एक दक्षिण भारत का भी तो इलाका है। आप कहेंगे बिल्कुल सर, एक ये वाला तट हो जाता है। तो तीनों तरीके का क्या आपको बंदरगाह बताऊँगा। अभी मैंने इधर की तरफ वाले बंदरगाह आपको बताए, अब मैं बंगाल की खाड़ी वाले बताता हूँ। देखिए बंगाल की खाड़ी में एक बंदरगाह था दोस्तों कांची, जिसे आज के समय में कांचीपुरम कहा जाता है, तमिलनाडु में स्थित था। इस बंदरगाह से दक्षिण पूर्व एशिया में व्यापार होता था और रोमन साम्राज्य में व्यापार होता था। आप कहेंगे बिल्कुल सर। दूसरा बंदरगाह था अरिकामुडु। अरिकामुडु ये भी तमिलनाडु में था। इस बंदरगाह से रोमन व्यापारियाँ क्या करते थे, सबसे ज्यादा व्यापार करते थे। तो ये वो बंदरगाह थे जो कि बंगाल की खाड़ी में स्थित थे, ठीक है। इसके अलावा ताम्रलिप्ति, ताम्रलिप्ति बंगाल क्षेत्र में स्थित बंदरगाह था, दक्षिण पूर्व एशिया के साथ व्यापार। दक्षिण पूर्व एशियाई देश जैसे आपने देखा होगा इंडोनेशिया है, मलेशिया है, फिलीपींस है, थाईलैंड है, सिंगापुर है, ये सभी दक्षिण पूर्व एशिया के देश हैं। इनके साथ व्यापार करने के लिए या फिर श्रीलंका के साथ व्यापार करने के लिए ताम्रलिप्ति जो बंगाल क्षेत्र में स्थित बंदरगाह था उसका इस्तेमाल होता था।
दक्षिण भारत, अब ये वाला इलाका जो सबसे नीचे इलाका होता है भारत का, इसमें कौन कौन से बंदरगाह थे? इसमें दो बंदरगाह थे, एक का नाम था मुसिरिस और एक का नाम था कावेरीपत्तनम। आज के समय मुसिरिस को मुजरिस कहा जाता है और कावेरीपत्तनम को पुहार कहा जाता है। ये जो बंदरगाह था मुसिरिस, ये केरल में स्थित था दोस्त। दक्षिण भारत का सबसे प्रमुख व्यापारिक केंद्र इसको माना जाता था। अब इससे किस किस चीज का और किस किस के साथ व्यापार होता था? मुसिरिस से सबसे ज्यादा काली मिर्च का व्यापार और मसालों का व्यापार होता था। किस किस के साथ? रोम के साथ, ग्रीस के साथ और इजिप्ट यानी मिस्र के साथ। तो ये इसे अगर आप समझ जाओ कि प्रमुख बंदरगाह कौन कौन से थे दोस्त, तो यही आपको याद रखने हैं बस। कावेरीपत्तनम, कावेरीपत्तनम जो कि पुहार कहा जाता है दोस्तों, तमिलनाडु के तटीय क्षेत्र में स्थित था, तमिलनाडु में था। यह बंदरगाह चोल साम्राज्य का एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र था। इसका मतलब इसके किसका अधिकार था इस बंदरगाह पर? आप कहेंगे सर चोल शासकों का, क्योंकि चोल चेर पांडे तीन सरदारियाँ हुई हैं दक्षिण भारत में जिनके पास अपने अपने बंदरगाह थे। उनमें से दक्षिण भारत का कावेरीपत्तनम जो बंदरगाह था दोस्त, ये चोल साम्राज्य के अधीन आया करता था। तो उन 500 साल के पीरियड में मेन मेन जो भी बंदरगाह हुए वो मैंने आपको यहाँ पर बताए। वही 500 साल का पीरियड दोस्त जिसकी मैं बात कर रहा था आपसे। क्लियर? आगे देखिए, अब वही पीरियड है, पीरियड सेम है, वही 500 साल का पीरियड है दोस्त, है ना। फिर से वही कितने साल, आप कहेंगे सर ये 500 साल का पीरियड है। इस बार आपसे पूछा है बस भारतीय व्यापार, केंद्र नहीं पूछे, व्यापार पूछा है किस तरीके से होता था। प्रमुख बंदरगाह तो हमने पढ़ लिए, पर व्यापार सिर्फ बंदरगाहों से थोड़ी होता था, सड़क मार्ग से भी होता था, जल मार्ग से भी होता था। तो देखिए इस समय के दौरान व्यापारिक गतिविधियाँ ना केवल भारत के अंदर थी बल्कि भारत से बाहर भी क्या हो चुकी थी दोस्तों, पहुँच चुकी थी। जैसे सबसे पहला व्यापार होता था सड़क मार्ग से या फिर जल मार्ग से। सड़क मार्ग से कैसे व्यापार होता था इसको समझिए। इस काल में भारत में विभिन्न व्यापारिक मार्गों का विकास हो चुका था, जो उत्तर भारत से लेकर और दक्षिण भारत तक जाते थे, पूर्वी भारत से लेकर पश्चिमी भारत तक जाते थे। प्रमुख मार्गों में उदयन का मार्ग जो कि उत्तर पश्चिमी भारत से दक्षिण भारत तक जाता था, है ना। पथलीपुत्र का मार्ग दोस्तों क्या कहा जाता था, पथलीपुत्र नहीं होगा, पाटलिपुत्र होगा दोस्तों, ये होगा पाटलिपुत्र का मार्ग दोस्तों, जो बिहार से अन्य क्षेत्रों में जाता था। क्लियर। इसके अलावा दूसरा है जल मार्ग। जल मार्ग का क्या मतलब है? समुद्री व्यापार, जिसके बारे में मैंने अभी बताया आपको। केरावाड़ी, कांची, ये सभी बंदरगाह हुआ करते थे, जिनसे अरब सागर से और बंगाल की खाड़ी से और भारत के दक्षिणी तटीय क्षेत्रों से क्या होता था, बंदरगाहों के माध्यम से व्यापार होता था। तो व्यापार उस समय सड़क मार्ग से भी होता था और जल मार्ग से भी होता था। बशर्ते फर्क क्या था, सड़क मार्ग का जो व्यापार था उसमें समय ज्यादा लगता था, मेहनत ज्यादा लगती थी, धन ज्यादा लगता था। समुद्री व्यापार जो होता था वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर का था। आप कहेंगे मध्य एशिया या फिर आप कह सकते हैं पूर्वी अफ्रीका, रोमन साम्राज्य, अगर मिस्र से क्या करना है व्यापार करना है या फिर दक्षिण पूर्व एशियाई देशों से व्यापार करना है तो समुद्री व्यापार का ही इस्तेमाल किया जाता था। डन। इसके अलावा व्यापार की क्या खास बात थी इसको समझते हैं। इसके अलावा व्यापार में आप देखेंगे व्यापारिक वस्त्र, व्यापारिक वस्त्र भारत से निर्यात होने वाली प्रमुख वस्त्रों में शामिल थे दोस्त। आप कहेंगे मसाले, है ना, सूती और रेशमी कपड़े, धातु, ये कुछ ऐसी चीजें थी आप कह सकते हैं व्यापारिक वस्त्र कहने की जगह वस्तुएँ कहिए दोस्त, है ना, प्रमुख वस्तुएँ।
है ना। तो प्रमुख वस्तुओं में मसाले थे जिसमें काली मिर्च, इलायची, दालचीनी और अदरक भारत से व्यापार किए जाते थे। भारत में कपड़ा उद्योग बहुत अच्छा था। धातु में सोना, चांदी और तांबा तीनों प्रकार की धातुएं भारत से निर्यात और आयात की जाती थी। बाजार और नगरों के विकास की बात करें, इस अवधि में बड़े-बड़े नगर बने। क्यों बने होंगे बड़े-बड़े नगर? क्योंकि देखिए कांची तो मैंने आपको बताया था बंदरगाह ही था, है ना। पथलीपुत्र की जगह से पाटलिपुत्र कर लेना दोस्त, ये गलती यहाँ पर टाइपराइटर से हुई है। पाटलिपुत्र, अयोध्या और इसके अलावा कौशाम्बी, ये ऐसे केंद्र थे जो कि नगर व्यापारिक केंद्र थे। इनके अंदर व्यापार होता था, इसलिए बड़े-बड़े नगरों में तब्दील हो गए। व्यापार से इनकम होती है और वही इनकम जब नगरों में लगती है दोस्त, तो उससे क्या होता है, डेवलपमेंट होता है, उससे विकास होता है। क्लियर दोस्त, समझ में आया? तो ये दो क्वेश्चन जो मैंने अभी आपको कराए, एक तो मैंने कराया क्या, मैं एक बार रिवाइज करा देता हूं आपको। एक तो मैंने आपको कराया कि 200 बीसी से 300 बीसी के बीच भारतीय व्यापार के बंदरगाह कौन-कौन से हैं, जिसे मैंने आपको तीनों प्रकार के कराए, अरब सागर के किनारे बंदरगाह, बंगाल की खाड़ी के किनारे बंदरगाह और दक्षिण भारत के बंदरगाह। फिर मैंने आपको बताया 200 बीसी से लेकर 300 बीसी के बीच भारत का व्यापार, जिसे मैंने आपको बताया व्यापार या तो सड़क मार्ग या फिर जल मार्ग से होता था, व्यापार में वस्तुएं कौन-कौन सी थी और बाजार और नगरों का विकास किस प्रकार हुआ था। चलिए दोस्त, अब जो मेन कॉन्सेप्ट हमारे बचते हैं, प्राकृत और पाली भाषा, कुषाण शासक, महाकाव्य और पुराण, गुप्त और उत्तर गुप्त काल में महिलाओं की स्थिति, इसको और समझेंगे दोस्त। ये कुछ छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट अब बचे हुए हैं, ठीक है। चलिए अगले कॉन्सेप्ट को बहुत ध्यान से पढ़िए, जब आप इसको पढ़ेंगे तब मैं आपको इसे समझाऊंगा। चलिए दोस्त ध्यान से देखिए, एक एक चीजों को समझिए। हम्म, आपसे पूछा जाएगा पेपर में कि पाली और प्राकृत भाषा पर टिप्पणी कीजिए। अब आपने तो सुनी नहीं, आपने संस्कृत सुनी है, हिंदी सुनी है, कन्नड़, मलयालम, तमिल, ऐसी लैंग्वेज तो आपने सुनी है, लेकिन आपको नहीं पता दोस्त संस्कृत से हिंदी का सफर हमने डायरेक्ट तय नहीं किया, पाली और प्राकृत भाषा भी बीच में आई थी दोस्त। वो क्या थी उनके बारे में सुनते हैं। देखिए, प्राकृत और पाली भाषाएं प्राचीन भारतीय इतिहास की भाषाएं बोली जाती हैं, ठीक है, जो संस्कृत भाषा से ही क्या हुई थी दोस्तों, विकसित हुई थी। एक तो होती है शुद्ध संस्कृत, गच्छामी, पठामी, है ना, ये जो शब्द होते हैं, है ना, किधर को जाती, हमें तो आती भी नहीं, है ना। तो जो संस्कृत थी, प्योर कठिन संस्कृत थी, उससे लोगों ने क्या किया था, एक सिंपल संस्कृत का निर्माण किया था, उसे ही पाली या फिर प्राकृत भाषा कहा गया था दोस्त। सबसे पहले हम जानेंगे प्राकृत भाषा के बारे में दोस्त, ध्यान से समझना। देखिए उत्पत्ति, प्राकृत शब्द का अर्थ होता है स्वाभाविक। प्राकृत का मतलब क्या होता है, स्वाभाविक, जो प्रकृति से ही बना हो। संस्कृत भाषा से विकसित होकर ये भाषाएं आम लोगों की बोली बन गई थी दोस्तों। तो आप कहेंगे प्राकृत भाषा क्या थी, आम लोगों की बोली। जैसे आज के समय आप देख रहे हो हम हिंदी बोलते हैं इसे कि मैं हिंदी बोल रहा हूं, ये हिंदी नहीं है, ये खड़ी बोली हिंदी है। हिंदी का एक रूप है जिसमें लठमार भाषा जैसी ये लगती है वो चीज। विभिन्न रूप की बात करें, प्राकृत भाषा का कोई एक निश्चित रूप नहीं होता था। यह भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में बोली जाने वाली कई बोलियों में बोली जाती थी। अब आप हिंदी को ही देख लीजिए, हिंद-, दिल्ली में बोली जाती है हिंदी खड़ी बोली में, बिहार में बोली जाती है भोजपुरी में, आप कहोगे, और अलग-अलग क्षेत्रों में आप देखेंगे राजस्थान में अलग राजस्थानी हिंदी बोली जाती है, तो वो चीज़ है दोस्त, क्लियर। इसके अलावा साहित्य की बात करें तो प्राकृत भाषा में कई महत्वपूर्ण साहित्यिक रचनाएं हमें मिलती हैं, कई नाटक, कई कविताएं और इसके अलावा दोस्त कई कहानियां किसमें लिखी गई? प्राकृत भाषा में लिखी गई। प्राकृत भाषा का उपयोग बौद्ध और जैन धर्म के साहित्य में किया गया। ये स्टार लगा लेना, बौद्ध और जैन धर्म का अगर हमें साहित्य पढ़ना है, लिटरेचर पढ़ना है, तो हमें प्राकृत भाषा आनी चाहिए, क्योंकि आम बोलचाल की भाषा में हमेशा बौद्ध और जैन धर्म के ग्रंथ लिखे जाते थे और उस समय आम बोलचाल की भाषा प्राकृत या फिर पाली भाषा ही हुआ करती थी। इतनी बात आपको याद रहेगी या नहीं रहेगी? आप कहेंगे बिल्कुल सर। पाली भाषा की क्या खास बात थी इसको समझिए। पाली भाषा की क्या खास बात थी ध्यान से समझना, कोई भी दिक्कत हो तो बताना। उत्पत्ति, पाली भाषा भी संस्कृत भाषा से ही विकसित हुई थी। मुख्यतः बौद्ध धर्म के साहित्य में इसका इस्तेमाल होता था। जैन धर्म में इसका इस्तेमाल ना के बराबर था दोस्त। जैन धर्म का साहित्य जब हम पढ़ते हैं तो उसमें इसका इस्तेमाल ना के बराबर था, लेकिन पाली भाषा का इस्तेमाल बौद्ध धर्म के ग्रंथों में सबसे ज्यादा मिलता है। पाली भाषा बौद्ध धर्म की धार्मिक भाषा बन गई थी। मतलब यदि बौद्ध धर्म में कोई ग्रंथ आप उठाते हैं तो सबसे पहले उसमें कौन सी भाषा देखने को मिलेगी आपको? पाली भाषा ही देखने के लिए मिलेगी। बौद्ध धर्म के मूल ग्रंथ जैसे त्रिपिटक के ग्रंथ की बात करें तो पाली भाषा। त्रिपिटक का मतलब क्या होता है दोस्तों? तीन टोकरियां। त्रिपिटक का क्या मतलब है? तीन टोकरियां। तीन टोकरियां मतलब आप कहेंगे सर तीन टोकरियां क्यों कहा गया? क्योंकि इसके अंदर तीन ग्रंथ थे। त्रिपिटक में कितने ग्रंथ थे? तीन ग्रंथ थे। आप चाहें तो लिख सकते हैं उनके नाम, जैसे सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक और विनय पिटक। ये तीन ग्रंथ थे जो कि तीनों ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए थे? पाली भाषा में। इसलिए इन तीनों ग्रंथों को बौद्ध धर्म का त्रिपिटक कहा जाता है दोस्तों। और ये त्रिपिटक ही आपका किस में लिखा गया था? पाली भाषा में लिखा गया था। पाली भाषा संस्कृत की तुलना में आप कहेंगे ज्यादा सरल होती थी। यही तो रीजन था कि लोगों ने पाली भाषा को क्यों लोकप्रिय बनाया, क्यों सरल बनाया, क्योंकि संस्कृत बोलने में लिखने में बहुत ज्यादा कठिन और समय लेने वाली भाषा है, बहुत शुद्ध मानी जाती है। संस्कृत अपने आप में बहुत शुद्ध लैंग्वेज है, पवित्र लैंग्वेज है, उसको बोलना या फिर लिखना बहुत ज्यादा टिपिकल काम था। इसलिए लोगों ने संस्कृत से ही पाली और आप कहेंगे क्या प्राकृत भाषा का विकास किया था। पाली भाषा का प्रसार भारत के साथ साथ श्रीलंका में, म्यांमार में और थाईलैंड देशों में भी हुआ, क्योंकि इसमें व्यापार तो बहुत होता ही था। व्यापार के साथ भाषा और संस्कृति का आदान प्रदान तो देते दोस्तों हमेशा से स्वाभाविक से होता है। तो इसलिए आपको याद रखना है कि पाली और प्राकृत भाषा भारत की प्राचीनतम भाषाओं में से एक रही है। ठीक है, और अशोक के अभिलेख भी इन्हीं दोनों भाषाओं में लिखे गए थे। हाँ, अगर आपसे पूछ ले अशोक के अभिलेखों की लिपि क्या थी, तो आप कहेंगे सर भाषा तो थी आपकी क्या, पाली और प्राकृत, लेकिन लिपि अशोक के अभिलेखों में आपको ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि देखने के लिए दोस्तों मिलेगी। बाद में इन्हीं लिपियों से हमारी क्या देवनागरी लिपि, जिसको आज हमने इस बोर्ड पे लिख रखी है ना लिपि, इसे क्या कहते हैं, देवनागरी लिपि कहते हैं। ये देवनागरी लिपि का विकास भी किस लिपि से हुआ है, आप कहेंगे ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि से हुआ है। सर बात याद रहेगी या नहीं रहेगी? आप कहेंगे बिल्कुल सर। तो चलिए अगला कॉन्सेप्ट करेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए केवल इतना ही, धन्यवाद दोस्त।